Geekbench इतना शॉकिंग आया ना, Geekbench स्कोर इतना ज़्यादा शॉकिंग आया 15.5 Beta 4 का कि मैं खुद हैरान हो गया हूँ देख कर कि भाई ये क्या स्कोर देखने को मिली है। आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं iOS 15.5 Beta 4 की Performance के बारे में और Battery Life के बारे में, because this is going to be a full review about 15.5 Beta 4। तो हम वीडियो शुरू करते हैं। तो 15.5 हमें पता है इतनी बड़ी अपडेट देखने को नहीं मिल रही है, बस स्टिल इट्स एन अपडेट। तो डेफिनेटली यहाँ पर सारी चीज़ों के बारे में हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले हम Performance के बारे में बात करेंगे। Performance मुझे थोड़ी सी बेहतर लगी है बीटा 3 से। बीटा 1 में पहले हफ्ते काफ़ी अच्छी Performance थी, बीटा 1 के दूसरे हफ्ते Performance काफ़ी ख़राब हुई है। बीटा 2 की अच्छी Performance थी, बीटा 3 में मुझे Performance काफ़ी ज़्यादा ख़राब मिली थी और काफ़ी ज़्यादा बग्स देखने को मिले थे, बैटरी के हवाले से भी और Performance के हवाले से भी। अब ये मैं यूज़ कर रहा हूँ Beta 4 यूज़ कर रहा हूँ, इसको कुछ दिन हो चुके हुए हैं। मुझे Geekbench स्कोर में काफ़ी जो है ना वो सरप्राइज देखने को मिले। ऑल दो जो मैंने सबसे पहला Geekbench स्कोर किया था ना 15.5 Beta 4 का, मैंने यहाँ पर नाम रखा हुआ है। सिंगल कोर के ऊपर मुझे देखने को मिला था 914 और मल्टी कोर के ऊपर देखने को मिला 2059। आज मैंने दूसरी दफ़ा टेस्ट रन किया है Beta 4 का कुछ दिनों के बाद, and it just shocked me. Single core 834, multi core 1061, half, बिल्कुल हाफ। पहला Beta 4 का स्कोर है 2059, ऑलमोस्ट हाफ हमें देखने को मिल रहा है। ये मुझे बहुत ही शॉकिंग लगा था। ऑन पेपर यहाँ पे लग रहा है कि भाई Performance तो बिल्कुल ही नीचे कहीं जाकर गिर गई है, लेकिन मैंने इसको इसके बाद दोबारा थोड़ी देर बाद दोबारा रन किया and the number come up. Specially single core का काफ़ी अच्छा स्कोर देखने को मिला 920, और मल्टी कोर का थोड़ा सा अभी भी ये ख़राब ही है। इस चीज़ को देखकर मैं एक बात करना चाहता हूँ कि हम Geekbench स्कोर के ऊपर इतना ज़्यादा डिपेंड नहीं कर सकते हैं। जैसे कि आपने देखा ऑन पेपर कभी कुछ आ रहा है कभी कुछ आ रहा है। हाँ, हमें थोड़ा सा आइडिया ये बता देता है कैसी Performance होने वाली है, लेकिन हम इसके ऊपर इतना ज़्यादा डिपेंड नहीं कर सकते हैं। अब मैं बात करता हूँ एक्चुअल Performance की, जो मैंने यूज़ किया वो कैसी Performance थी, वो काफ़ी अच्छी है गाइस। बीटा 3 से तो काफ़ी बेहतर हुई है। बीटा 3 में हमें बहुत ज़्यादा इशूज़ देखने को मिले थे, फ़ोन लैग कर रहा था, व्हाट्सएप इशूज़ कर रहा था, व्हाट्सएप में वॉइस नोट इशू कर रहे थे, व्हाट्सएप में वॉल्यूम का इशू देखने को मिल रहा था, और भी काफ़ी डिफरेंट बग्स देखने को मिले थे। वो सारे बग्स मुझे दोबारा यहाँ पर देखने को नहीं मिले हैं, तो काफ़ी हद तक Performance काफ़ी अच्छी जा रही है यहाँ पर। तो मैं ये कह सकता हूँ कि Performance एक्चुअली में इम्प्रूव हुई है। अब डेफिनेटली अगर मैं आपको यहाँ पर, अ, जनरल में जाऊँ, अबाउट सेक्शन में जाऊँ, आपको ये दिखाऊँ कि यहाँ पर सॉफ्टवेयर वर्जन पे एंड पे जो बी लिखा आ रहा है, तो इसका मतलब ये है कि हमें एक और बीटा देखने को मिलने वाला है यहाँ पर, यानी कि अगले हफ्ते हमें एक और बीटा देखने को मिलेगा और उसके बाद हम पब्लिक अपडेट की तरफ चले जाएंगे।
Battery life के बारे में यहाँ मैं थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ जल्दी से। तो Battery Life मुझे इंप्रूव मिली है। मैंने बात की थी कि बीटा थ्री के ऊपर Battery Life काफ़ी ख़राब हुई, बग्स भी देखने को मिले थे जहाँ पर 80 परसेंट से ऊपर चार्ज नहीं था हो रहा, लेकिन अब चीज़ें काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव है। अगर मैं आपको थोड़ा सा Battery Life के बारे में यहाँ पर दिखाऊँ, जहाँ पर मैंने हंड्रेड परसेंट Battery Life use की है, जिस तरह के अगर मैं आपको यहाँ पर फ्राइडे का दिखाऊँ, हंड्रेड परसेंट Battery Life मैंने यहाँ पर यूज़ किया है। मुझे on screen time four और फोर्टी टू मिनट देखने का मिल रहा है iphone 8 के ऊपर, जो कि काफ़ी डिसेंट है, काफ़ी अच्छा है। इसका यही मतलब है आप जो सा भी आईफोन यूज़ कर रहे हो, डिपेंड नहीं करता, फ़र्क नहीं पड़ता, उसके ऊपर आपको कंप्लीट Battery Life देखने को मिलने वाली है जितनी उसको मिलनी चाहिए। तो हाँ, Battery Life भी बेहतर हुई है, Performance थोड़ी सी बेहतर हुई है बीटा थ्री से, लेकिन अभी Performance में और चीज़ें बेहतर होने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है और मैं डेफिनेटली वो एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि वो चीज़ें भी जल्द से जल्द हमें बेहतर हो देखने को मिले। तो बस यही था गाइस इस वीडियो के अंदर। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को करें सब्सक्राइब, और डेफिनेटली मैं आपसे फिर मिलूंगा अगली वीडियो के अंदर। तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़, पीस आउट।